नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एवियन और इस्पेशली राइट साइट के आपको हिप जॉइन का एवियन हुआ है तो उनकी टॉप टू मेडिसीन आपको बताऊंगा और आप देखेंगे कि य यदि राइट साइड के हीप जॉइंट में जो है फीमर का हेड वो सड रहा है नेक्रोस हो रहा है जो आप राइट साइडेद एवियन के पेशेंट है तो आप बिल्कुल इसको देखेगा बिना स्किप किये देखेगा और आप यदि पूरा वीडियो देख लेते हैं और आ ऐसे ही वीडियो हम लोग डेली लाते रहते हैं आपके समक्स और इसपेशली जो है मेल डिसॉडर को लेकर के हम लोग काफी ज़्यादा फोकस होते हैं तो आप यदि यह सारी टॉपफिस को लेकर के जो है आप इंट्रेस्टेट है तो आप हमाईर चैनल को सस्क्राइब करके बेल बटन दबाना ना भूले इसके साथ में होमेपाथिक दवाईयां और विमारियों पर भी डिसकस करते हैं तो इस सारी चीज़े देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दवाईएगा ताकि आपको नोटिबिकेशन मिलती रहे इंस्टाग्रान फेस्बूक पर फोलो करना ना भूले और यदि आप चाहते हैं तो आप हमें वाटसप के माध्यम से आप जो हैं हमसे ट्रीटमेंट भी ले सकते हैं दोस्तों ये ट्रीटमेंट पेड होता है इसलिए यदि आपको पेड कंसल्टे इसलिए ब्लोक शॉटली कुछ बताना चाहूंदा है कि आपके ऐस पार्ट में जहां पर नेक पेडा हुई है इस सपेशली हम देख रहे हैं कि हिब जॉइंट में यह पेशेंट बहुत ज्यादा होते हैं तो यदि कि महां होगा क्या यदि आपको कहीं चोट लग गई हो कि किसी भी कारण से आप गिर गये हो आपको चोट लगी एक्सिडेंट हो यह किसी भी एक्सिडेंट नहीं वह चोट नहीं भी लगी तो भी एवियन हो जाता है तो उस समय होता क्या है कि आपके जो हीप जॉइंट है हीप जॉइंट की जो नसे हैं जो खून आपके जॉइंट को supply कर रही है वहाँ पर उस नस में choking हो जाती है जिस कारण से आपके femur के head को मतलब आपके जो कुलहे का joint है कुलहे के joint को proper oxygen नहीं मिल पाती proper nutrition नहीं मिल पाता है proper खून वहाँ पर नहीं जा पाता है इस कारण से वहाँ पर sudden पेदा होने लग जाती है तो यदि आपको इस प्रकार की problem देखने को मिल रही है तो आप जो है तुरंत आपके चिकिसक से संपर्ग करें आप जो है एकसरे करवा सकते हैं आप एमारा ही करवा सकते हैं तो आपको यह confirm हो जाएगा कि आपको एवस्कुलर नेक्रोसिस हैं तो जा सर्जेज की बात करें तो दोस्तों इसके स्टैजेस में यदि हम विदाओर सर्जरी कहां तक ठीक हो सकते हैं तो जदि आप थर्ट से फिफ्दth स्टेज तक भी हो तो आप ठीक हो सकते हो परन्तु शर्त यह है कि आपके अंदर दवाईया कितनी ससेप्टिबल है कितनी अच्छा वर्ग कर रही है इस पर डिपेंट करता है मतलब पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है हो सकता है चटी स्टेज में आने के पांच वी चटी स्टेज में आने के बाद भी वेक्ति जो है बीना सर्जरी के ठीक हो जाए क्योंकि वह सेप्टिवल अच्छा है मतलब उसका रिस्पॉंस दवाई के प्रती अच्छा है और यदि कोई पेशेंट है जिसकी सेकेंड स्टेज में है और उसका मेडिसीन के प्रती रिस्पॉंस अच्छा नहीं है तो फिर सर्जरी सेकेंड स्टेज में करवाना पर सकती है ऐब यति पता लगता है तो आपको योग्य चिछाप से मिलना होगा आपके एयरिया गृष्ट होए बंदे लॉक्टर ने उससे मिलिए और डिसकस कीजिए वो आपको दवाईया देंगे दवाई देने के बाद में जो है आपका एक असिस्मेंट होगा और उसके आधार पर ही तय होगा कि आप कितने ससेप्टिबल है यदि आप हमसे ट्रीटमेंट लेते हैं तो हम लोगों का ट्रीटमेंट दोस्तों बहुत शानदार है हम लोग आपको हर पॉइंट टू पॉइंट गाइड करते जाते हैं और गाइड करने के नंबर बन दवाई बताऊंगा ऐसे तो दोनों ही नंबर बन दवाई हैं यदि आपकी सिंटम मिलते हैं तो आप ले सकते हैं सबसे पहला जो है देखिए दोस्तों राइट हेंड के लिए काफी सारी दवाईया है बहुत सारी है परन्तु आज आपको क्यों दो बता रहा हूं अग्ले वीडियो में और कुछ दवाईयों के बारे में दिसक्स करेंगे सबसे पहली दवाई यह दोस्तों चिलिडूनियम चिलिडूनियम आपके लिए बहुत शांदर दवाई है दोस्तों आपको राइट साइडेड एवियन है तो आपको बहुत अच्छा काम करेगी फ्रॉब्सिस हो रहा है तो आप चिली डोनियम के फेक्सिंटंट का यह होता है वंगे त्ति है चिली जांडिच जैसे परेशाय्भ़ाईंति है जो उनकी स्किन ना यह जोकी सुदाओ के समझां को पेट फूलने वाली परिशानी रहेगी, मतलब आपको पेट सम्मंदी परिशानी हो सकती है, या फिर आपको लीवर सम्मंदी बहुत सारी परिशानी हो सकती है, चाहे आप ज़्यादा हेवी ड्रिंक करते हो, तो ड्रिंक के कारण आपको हेटो मेगाली हो गया हो, है ना लीव वाले भाग पड़ेदी आप दबाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा मतलब प्रिशर से उसका दर्द कम होगा तो इस प्रकार के आपको सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो आप चिली डॉनियम को यूज कर सकते हैं चिली डॉनियम को आपको थटी पोटेंसी में दिन में त दिर दिर सडने लग गया है तो आप लिलियम टीग यूज कीजिए लिलियम टीग बहुत अच्छी दवाई है उन पेशेंट्स में राइट साइडर एवियन तो ही है साथ में उनको जो है बहुत जल्दी रोना आ जाता है और घबराहड बहुत ज़्यादा होती है उनको डर स्टेज ऐसी है कि आपको यह जो है मानसिक तोर पर आप यह सोचते हैं कि आपकी डिजीज जो है इंक्यूरेबल आप ठीक नहीं हो पाऊगे तो आप लिलियम ट्रीग यूज कर सकते हैं साथ में यह जो पेशेंट होते हैं उनके पास में कोई सांतुना दे निकले आता है त पहले की तरह चलने लगोगे कोई दिक्कत नहीं होगी तो यह सारी चीज़े जब एवियन का पेशेंट सुनेगा तो उसको जो है बहुत ज्यादा गुसा आने लग जाएगा वह चिर्चड़ा किस्म का हो जाएगा और उसके दर्द में इजाफा होगा मतलब आप शांतुन पोटेंसी में दिन में दो से तीन बार अप लेते हैं तो आप देखेंगे आपकी परिशानी ठीक हो जाएगी दोस्तों अगेन आपको बोलना चाहूंगा कि सेल्फ मेडिकेशन जो है हामफूल हो सकता है तो आप आपके चिकिस्सक से जरूर मिलिए आप आपकी इंवेस्ट मिलेंगे आप कुछ लोग यह पूछेंगे कि चिली डोनिया और लिलियम टीक दोनों साथ में ले सकते हैं तो बिल्कुल आप नहीं लीजिएगा क्योंकि आपको सिम्टम के वल एक ही दवाई के मिलाना है एक ही दवाई जो प्रोमिनेंट जिसके ज्यादा सिम्टम मिल रहे जो है चैनल पर लाया है तो बेल बटन दबाके सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों और आपको ट्रीटमेंट चाहिए आप हमें वाट्सअप कर सकते हैं मैं मिलता हूं आपको ने स्टूडियो में तब तक के लिए नमस्कार